जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Engineersatya में। आज हम देखेंगे जो स्टेयर है उसके जो क्वेश्चन है वो काफ़ी डाउटफुल रहते हैं कि जब हम जो थ्रेड निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं। कि कभी क्या होता है कि थ्रेड में जो है राइजर हमको घटाना पड़ता है, कभी जोड़ना पड़ता है, क्या कुछ करना पड़ता है, सारा कॉन्सेप्ट हम इस, इस वीडियो में देखेंगे, वो भी सिर्फ दो क्वेश्चन के माध्यम से। तो देख लेते हैं, पहले हम ये देखते हैं कि जो हमारा थ्रेड होता है वो क्या होता है और राइजर क्या होता है। ठीक है, तो सभी लोग जानते हैं जो वर्टिकल हाइट होती है ये तो हमारी क्या कहलाती है, राइजर कहलाती है, और जो हॉरिजॉन्टल होती है ये हमारी थ्रेड कहलाती है। इसके लिए हमको क्या है कि एक कॉन्सेप्ट याद रखना है। क्या कॉन्सेप्ट है हमारा कि जो दो राइजर होती हैं वो मिलके क्या बनाती हैं, एक थ्रेड बनाती हैं। ठीक है, तो ये हमारा कॉन्सेप्ट है कि जब दो राइजर मिलेंगी तो हमारा क्या बनेगा, एक थ्रेड बनेगा। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, ये क्या है हमारी एक राइजर है, ये वाली क्या है, एक हमारी राइजर है, तब हमारी ये क्या बन रही है, एक थ्रेड बन रही है। ऐसे यहाँ पर चलेंगे तो एक ये क्या हो गई, ऐसे तो हॉरिजॉन्टल लाइन है, लेकिन जब तक थ्रेड नहीं मानी जाएगी जब तक इसके साथ कोई एक राइजर नहीं मिलेगी। अब ये क्या बन गई, हमारी थ्रेड बन गई। और जैसे ये राइजर है ये तो अपनी राइजर कहलाएगी, लेकिन इसके साथ अब हमको जो ऊपर ये दी गई है हॉरिजॉन्टल लाइन इसको हम थ्रेड नहीं कहेंगे। वैसे ही जहाँ से ये फ्लोर शुरू होता है इस पर भी यही कॉन्सेप्ट लागू होता है कि यहाँ पर भी ये हॉरिजॉन्टल जो हमारी फ्लोर होती है, फर्श होती है या जो भी छत है, उसको हम तब तक काउंट नहीं करेंगे जब तक हमको एक राइज नहीं मिलेगा। राइज जब, जब भी मिलेगा तभी हमारा क्या होगा, एक थ्रेड क्रिएट होगा। यानी इससे हम फॉर्मूला बना सकते हैं कि जो थ्रेड होता है टी इक्वल टू हम मानेंगे, क्या मानते हैं, आर माइनस के वन। ठीक है, यहीं से हमारा फॉर्मूला निकलता है। जितने भी राइजर होंगे उसमें जो थ्रेड होगी वो उस राइजर से एक कम होगी। यहाँ पर देख लीजिए राइजर कितनी बन रही हैं, एक दो तीन, यानी तीन तो राइजर हो गई, माइनस एक तो कितना आ गया, दो आ गया। थ्रेड भी गिन लेते हैं कितनी है, एक दो थ्रेड हैं। साथ ही एक कॉन्सेप्ट और याद रखना है कि जो फ्लोर होता है वो क्या होता है, फ्लैट होता है वो क्या होता है। क्वेश्चन में ये चीज़ भी काफ़ी डिस्टर्ब करती है जब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं कि जो फ्लैट दे रखी है, कहीं दो फ्लैट दे रखी हैं, कहीं दो फ्लोर दे रखा है, तो इसका भी काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है जब हम सवाल को सॉल्व करते हैं। तो इसका क्या कॉन्सेप्ट चलता है कि जो फ्लोर होगी वो सभी जानते हैं, जो हमारी फ्लोर होती है वो हॉरिजॉन्टल सरफेस होती है। जो फ्लोर कैसी होती है, हॉरिजॉन्टल सरफेस होती है। और जो स्टेयर का काम ही यही होता है कि दो फ्लोरों को क्या करता है, वो आपस में कनेक्ट करता है। ये मान लीजिए हमारी कोई ग्राउंड फ्लोर है और ये मान लीजिए कोई क्या है हमारी फर्स्ट फ्लोर है। तो अब इसको कनेक्ट करने के लिए क्या बनाते हैं, स्टेयर बनाते हैं। जो दो फ्लोर हैं उनको कनेक्ट करने के लिए क्या बनाते हैं, स्टेयर, ताकि ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर तक पहुंचा जा सके। या तो हम स्टेयर बनाएंगे या लिफ्ट प्रोवाइड करेंगे। तो हम नॉर्मली क्या प्रोवाइड करते हैं, स्टेयर प्रोवाइड करते हैं। इससे क्या होता है कि जो ग्राउंड फ्लोर है उससे हम फर्स्ट फ्लोर पर पहुंच सकते हैं या फर्स्ट फ्लोर से ग्राउंड फ्लोर पर आ सकते हैं। ऐसे ही अन्य फ्लोर भी हो सकती हैं, सेकंड फ्लोर भी हो सकती है, उस पर भी कनेक्ट कर सकते हैं। ऐसे जितने भी हम हाइट पर जाएंगे तो क्या होगा, अलग-अलग फ्लोर पर हमको कनेक्ट करना होता है। तो जितनी फ्लोर होती हैं तो मिनिमम हमको दो फ्लोर चाहिए होती हैं एक स्टेयर बनाने के लिए, ठीक है। जब भी हम एक स्टेयर बनाएंगे तो कम से कम कितनी, दो फ्लोर चाहिए होती हैं। अब इसमें एक शब्द आता है फ्लाइट। फ्लाइट का होता है जो हमारा स्टेयर होता है जिस एंगल पर ये बनता है उस पर क्या होता है कि जहाँ से ये ब्रेक करेगा, ये मान लो ग्राउंड फ्लोर से चला और फर्स्ट फ्लोर पर पहुँचा, तो ये अगर सीधा गया है तो, तो ये फ्लाइट एक हो गई, ठीक है। इसमें सीधा दिख रहा होगा एक ही बार में ढाल दिया गया है तो एक हो गई। जब यही मान लीजिए कोई भी स्टेयर है उस प्रकार में क्या होता है, बीच में एक लैंडिंग प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। अब ये लैंडिंग से चाहे किसी कितने भी एंगल पे मुड़े, या तो स्ट्रेट चला जाए या 45, 90 या 270 या 180 किसी भी एंगल पर मुड़ जाए, सभी के लिए क्या होगा। अब इसमें क्या होंगी, एक तो फ्लाइट ये हो गई फर्स्ट फ्लाइट, और ये क्या हो गई दूसरी फ्लाइट, यानी कि इसमें क्या उतनी दो फ्लाइट बन गई हैं, ठीक है। ये फ़र्क होता है फ्लाइट और फ्लोर में, यानी कि जो हमारी दो फ्लोर होंगी उसमें दो फ्लाइट भी हो सकती हैं, दो फ्लोर को कनेक्ट करने के लिए। अब ये हमारा ग्राउंड फ्लोर हो गया, ठीक है, और ये हमारा क्या हो गया, फर्स्ट फ्लोर हो गया। तो इन दोनों को कनेक्ट करने के लिए हमने कितनी फ्लाइट यूज की, एक और दो, ठीक है। अगर यही ऐसे भी हो सकता है, हम सीधा बिना लैंडिंग दिए ही हम क्या प्रोवाइड कर दें, स्ट्रेट स्टेयर प्रोवाइड कर दें, तो ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर में जो फ्लैटों के नंबर होंगे वो कितना होगा, एक ही होगा। यही मेन चीज़ हमको याद रखनी है जब हम क्वेश्चन को हल करेंगे, ठीक है। इन्हीं दोनों चीज़ों को भी ध्यान में रखना है कि क्या चीज़ दिया गया है हमारे क्वेश्चन में। तो चलिए अब हम देख लेते हैं पहला क्वेश्चन, शुरू करते हैं। पहला प्रश्न दे रखा है, कह रहा है कि how many thread would be there in a straight stair connection between two floor with height different of 3.6 metre if the rise is 15 centimetre, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है कि अब देखो इसमें देखने वाली चीज़ क्या है कि मेन तो है फ्लोर, कितने फ्लोर का दे रखा है, टू फ्लोर। दो फ्लोर को स्टेयर का काम ही होता है, मैंने बताया कि आपको कि जो स्टेयर का मुख्य काम है वो दो फ्लोर को कनेक्ट करना है। इससे आपको कन-, कभी कंफ्यूज होना ही नहीं है कि जो हमारा फ्लोर है वो दो दे रखी हैं या एक दे रखी है, ठीक है। तो इसमें से सीधी सी बात है कि जो हमारा स्टेयर है वो दो फ्लोर को आपस में कनेक्ट कर रहा है। अब इसमें ये देखो कि ये कितने फ्लाइट है, इसमें कहीं इसने फ्लाइट का वर्णन नहीं किया है कि कितना फ्लाइट है, ठीक है। इसने सीधा बोला स्ट्रेट स्टेयर, यानी कि जो स्टेयर है वो एकदम सीधा है, स्ट्रेट है, इसमें कोई फ्लाइट का वर्णन नहीं है। तो यानी कि जो हमारा स्टेयर बनेगा वो क्या बनेगा, एकदम सीधा जाएगा, ठीक है। और उसकी जो दोनों फ्लोर का जो डिफरेंस है वो कितना है, 3.6 मीटर है, यानी कि फर्स्ट फ्लोर और ग्राउंड फ्लोर जो भी है या सेकंड फ्लोर थर्ड फ्लोर जितने का भी जो अंतर है वो कितना दे रखा है, 3.6 मीटर है। और इसने बता दिया कि जो राइज है वो कितनी दे रखी है, 15 सेंटीमीटर, राइज का मान 15 सेंटीमीटर दे दिया गया है, ठीक है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, पहले अगर राइज का मान दे दिया गया तो हम पहले डायरेक्ट निकाल लेते हैं कि जो नंबर ऑफ राइज आएंगी वो कितना आएंगी, ठीक है। तो राइज निकालेंगे तो क्या कितना आ जाएगा, राइज का तो हमको पता ही होता है कि राइज बराबर क्या होता है, जो भी हाइट दे रखी है 3.6 मीटर दे रखी है, इसको हम सेंटीमीटर में चेंज कर लेंगे तो मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, 100 का हो जाएगा। अपॉन जितने भी एक राइज की हाइट है कितनी है, 15 सेंटीमीटर। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएंगी 24 स्टेयर। ठीक है, हम इसको बनाएंगे, कैसा बनाएंगे, सीधा स्टेयर बन जाएगा, इसमें कहीं ब्रेक तो हुआ नहीं है, सीधा ये मान लो कोई भी ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर कोई भी है, फर्स्ट फ्लोर है, तो ये क्या है नीचे ग्राउंड फ्लोर है। ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक की जो हाइट राइज दे रखी है कितनी दे रखी है, 3.6 दे रखी है। तो जो नंबर ऑफ राइज निकला वो कितना निकला, 24। तो हमने बताया था आपको स्टार्टिंग में जो नंबर ऑफ थ्रेड होता है टी इक्वल टू जो होता है वो कितना आता है, राइज माइनस वन। राइज का मान कितना है, 24 है, 24 रख दीजिए, माइनस के 1 कितना आ गया, 23। सिंपल क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन सभी से हो जाता है, सभी लोग कर लेते हैं कि हाँ 23 आंसर आ जाएगा इसका। ठीक है, सभी से हो जाता है, ये तो हो जाता है, ये तो रही नॉर्मल बात। अब देखेंगे दूसरा क्वेश्चन जो कि काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट करता है जब हम सॉल्व करते हैं, ये तो हो जाएगा। ठीक है, इसमें मेन दिक्कत क्या थी, आपको मेन रखने वाली याद क्या है कि कितना फ्लोर है। फ्लोर तो ये ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करता है, सभी फ्लोर जो भी स्टेयर होते हैं सभी दो फ्लोर को कनेक्ट करते हैं। मेन याद रखना है कि कितने फ्लैट दे रखा है। ठीक है, ये तो हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये तो आ जाता है सीधा आ गया कितना 23 स्टेयर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन कह रहा है the height between two floor is 3.0 metre and riser are of 150 M M, assuming two flight between the floor the number of thread will be. तो अब इसमें क्या है, इसको सवाल को ध्यान में देखने वाली बात ये है कि इसमें क्या कह दिया है, टू फ्लोर कनेक्ट कर रहा है, इससे हमको कोई ज़्यादा समस्या नहीं है। टू फ्लोर कनेक्ट कर रहा है, सीधी सी बात है, स्टेयर है, दो फ्लोर को कनेक्ट करेगा। ठीक है, मेन प्रॉब्लम आती है कहाँ पे, टू फ्लाइट। क्या दिया है इसने, एज्यूमिंग टू फ्लाइट। जब इसने टू फ्लाइट दे दिया है तो सीधी सी बात है क्या होगा कि इसमें जो फ्लाइट है वो बीच में कहीं पे एक जगह ब्रेक हो रही है। अगर स्ट्रेट होता, दो फ्लोर को सीधा डायरेक्ट कनेक्ट करता तो क्या करते हम सीधा स्टेप बना देते, ये हो जाता हमारा ग्राउंड फ्लोर, ये हो जाता ऊपर क्या फर्स्ट फ्लोर, जहाँ तक कनेक्ट करता वहाँ तक। अब इसमें क्या कह दिया है कि दो फ्लाइट। अब दो फ्लाइट क्या है तो सीधी सी बात है कि जो स्टेयर है वो कहीं पे बीच में क्या हुआ है, ब्रेक हुआ है, या तो वो डॉग लेग्ड है या हाफ टर्न है, कोई ऐसा है जो बीच में क्या है उसको ब्रेक किया गया, यानी जो पहली फ्लाइट गई है कुछ हाइट तक गई है, उसके बाद उसको लैंडिंग दी गई है, और उसके बाद फिर जो है वो फर्स्ट फ्लोर से क्या किया गया है, कनेक्ट किया गया है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में ये ध्यान रखना है कि इसमें क्या है, जो नंबर ऑफ फ्लाइट कितनी है, दो है। पीछे जो क्वेश्चन दिया गया था उसमें कहीं नहीं कहा गया था कि हमको कितनी दो फ्लाइट लेनी है, उसने सिर्फ ये कहा था कि जो फ्लोर है वो कितनी है, दो है। ठीक है, यहाँ पे कहीं पे नहीं दिया कि हमारी जो फ्लाइट है वो दो फ्लाइट का है। ठीक है, तो इसीलिए ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब इसमें क्या होता है कि जो नंबर ऑफ थ्रेड निकल के आती हैं वो उसका हम आपको एक फार्मूला बता देते हैं, उसके बाद आपको फिगर से हम बताएंगे कि कैसे होता है। तो फार्मूला जो आता है इसका वो आता है thread equal to rise minus के टू। पहले आप उसकी राइज निकाल लीजिए, उसके बाद उसमें से माइनस दो कर दीजिए, नंबर ऑफ थ्रेड निकल आएगा। कैसे निकल आएगा, अब इसमें देखो राइज कितनी आएंगी, आर इक्वल टू तीन मीटर है तो इसको एम एम में चेंज कर लेंगे, थ्री थाउजेंड अपॉन राइजर की हाइट कितनी है वन फिफ्टी एम एम, तो वन फिफ्टी सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा ट्वेंटी। अब ट्वेंटी आ जाएगी कितनी राइज, तो थ्रेड का मान जो है कितना आ जाएगा ट्वेंटी माइनस टू बराबर अठारह। ये तो हो गया न्यूमेरिकल फार्मूला सीधा सा, अठारह इसका ये ऑप्शन आंसर हो जाएगा। और चाहे तो इसको दो भागों में ब्रेक करके भी कर सकते हैं, वो कैसे करेंगे हम आपको फिगर में बता देंगे, अभी फिगर दिखाते हैं आपको। अब इस फिगर को देखिएगा, क्या था उसने हाइट कितनी दे रखी थी, तीन मीटर दे रखी थी, ठीक है, हाइट कितनी थ्री मीटर दे रखी थी। और एक जो राइजर का मान कितना दे रखा था पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। तो जो नंबर ऑफ राइजर निकलेंगे वो कितने निकलेंगे, ट्वेंटी निकलेंगे, तो यही हमने बताया था। अब इसमें क्या करेंगे, हम काउंट करते हैं राइजर कितने। राइजर हमने शुरू में ही बताया था दो राइजर मिलके एक थ्रेड बनाते हैं। जो जैसे मान लो यहाँ से अगर हमारा ग्राउंड फ्लोर शुरू हो गया तो यहाँ से जो भी वर्टिकल हाइट होगी वो हमारा राइजर कहलाएगा। लेकिन जहाँ से शुरू हुआ वहाँ की जो वर्टिकल फर्श है ये ज़रूरी नहीं कि थ्रेड हो, ठीक है। तो यहाँ पे तो ये फर्श है, हमारी ग्राउंड फ्लोर है, यहाँ से जो राइजर उठ रहा है ये, ये पहला काउंट होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम गिनना शुरू करते हैं, एक हो गया राइजर, दो,
तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ,
नौ, दस, ठीक है, दस यहाँ तक हो गए राइजर हमारे, ठीक। उसके बाद यहाँ पे कोई राइजर है नहीं, उसके बाद यहाँ से शुरू होता है ग्यारह, बारह, तेरह, उन्नीस और एक लास्ट का बीस, यानी कि जो हमारे राइजर आए वो कितने आए, आर इक्वल टू ट्वेंटी आए, सीधे सबको दिख रहा है, ठीक है। जो बीसवां है वो ऊपर वाला है, ठीक है। इसके बाद अब इसमें हम क्या करते हैं, थ्रेड को गिनना शुरू करते हैं। देखो थ्रेड का सभी पे नंबर लिखा हुआ है, अब आप गिनना शुरू करो। यहाँ पे तो कोई थ्रेड होगी नहीं नीचे, क्योंकि यहाँ से तुम्हारा ग्राउंड फ्लोर है, यहाँ पे कोई राइज है नहीं, तो इसका कोई मतलब बनता नहीं है। तो इसके बाद आएगा हमारा कहाँ से, ये पहला थ्रेड हो गया, ठीक है, एक नंबर लिखा हुआ है, ये दो नंबर हो गया,
तीन, चार, पाँच, छः, सात।
आठ, नौ। अब आप कहोगे कि ये भी हम काउंट करेंगे, आप क्यों करोगे काउंट, क्योंकि ये तो हमारी लैंडिंग है ना, ठीक है। यही कंफ्यूज करता है, लोग क्या करते हैं इसको भी क्या कर लेते हैं, जो थ्रेड काउंट कर लेते हैं, किस वाले को, इस वाले को, ये वाला थ्रेड काउंट कर लेते हैं, बल्कि ये थ्रेड नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये हमारी होती है लैंडिंग, और लैंडिंग की जो लेंथ है यहाँ से लेकर यहाँ तक ये पूरी आती है। तो यहाँ तक हो गए हमारे कितने, नौ थ्रेड हो गए। उसके बाद यहाँ से शुरू होगा, अब ना तो ये, ये वाला काउंट होगा क्योंकि ये तो पूरी लैंडिंग है ना यहाँ से। अब कहोगे आप ये भी काउंट कर लो यहाँ से, वो नहीं होगा, ना तो ये होगा और ना ही यहाँ से यहाँ तक होगा, ठीक है। ये पूरा क्या है, यहाँ से यहाँ तक क्या है, लैंडिंग है। तो यहाँ से हो गया, अब नौ हो गए थे और नौ ऊपर है, देखो एक दो
तीन चार पाँच छः।
सात आठ नौ, ठीक है, नौ और nine plus nine equal to अठारह, ठीक। ये होते हैं हमारे क्या थ्रेड। अब आप यहाँ पे भी डाउट होगा लोगों का कि ये वाला भी काउंट होगा, तो ना तो ये होगा काउंट कि आप ये काउंट कर लो यहाँ से यहाँ तक, तो ये भी काउंट नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये आ जाती है हमारी या तो रूफ होगी, छत होगी ऊपर वाली, या इसी को कहते हैं टेरेस, अगर खुला हुआ है तो टेरेस हो जाएगा, ठीक है। ना तो यहाँ पे काउंट होगा और ना ही यहाँ का काउंट होगा, ना ये काउंट होगा। तो इस वजह से इसमें जो नंबर ऑफ थ्रेड निकल के आते हैं वो कितने निकल के आते हैं, अठारह निकल के आते हैं इस क्वेश्चन में। और इसका हम आपको दूसरे में प्रूफ भी दिखाते हैं। जैसे आप जो पीछे वाला क्वेश्चन किया था उसमें कितनी आई थी, तेईस आई थी शायद। तो जो उसके लिए तेईस के लिए जब हम स्टेयर बनाएंगे ना, जो तेईस आएंगी तो तेईस थ्रेड जो होंगी वो इसी प्रकार वाली गिनी जाएंगी, ना कि जो अंतिम वाली जो रूफ वाली होगी वो काउंट होगी, लास्ट वाली काउंट नहीं होती है। फिर भी हम आपको बता रहे हैं, मेन ध्यान रखना है ये जो वाला होगा ये काउंट नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। ये होता है, फॉर्मूला भी तभी बनता है जब आपके दो राइजर मिलेंगे। अगर यहाँ पर आपके दो राइजर नहीं हैं तो इसको आप थ्रेड नहीं कह सकते। अगर हम इसको दूसरे तरीके से और करना चाहें, जैसे इसको हम ब्रेक करके तोड़ें, अब जैसे तीन मीटर हाइट दे रखी थी, अगर इसको हम मान लें कि एक फ्लाइट जो है यहाँ तक है, इतनी ही है, दूसरी फ्लाइट यहाँ से है, ये है, ठीक है। तो जब हम इसको एक फ्लाइट यहाँ, एक फ्लाइट यहाँ, अगर यही मान लो यहाँ तक थी तो इसकी हाइट मान लो तीन मीटर थी, डेढ़ डेढ़ में कर दिया, ये वन पॉइंट फाइव मीटर ये हो गई, वो हो गई। तो अब इसमें वन पॉइंट फाइव में पंद्रह के हिसाब से कितने आएंगे, पंद्रह अगर सेंटीमीटर राइज है और वन पॉइंट फाइव हाइट है तो जो नंबर ऑफ राइज आएंगे वो कितने आ जाएंगे, one point five into one hundred upon पंद्रह। तो ये कितना आ जाएगा, आर इक्वल टू, सॉल्व करेंगे तो आर इक्वल टू आ जाएगा टेन, ठीक है। जब आर इक्वल टू टेन आ जाएगा तो यहाँ से हम बता सकते हैं थ्रेड इक्वल टू कितना आएगा, नाइन। सेम प्रोसेस यहाँ पे होगी, जो नंबर ऑफ राइज निकलेंगे आर इक्वल टू, क्योंकि डेढ़ मीटर यहाँ पर भी बची हुई है, one point five into one hundred upon कितना, पंद्रह सेंटीमीटर, तो ये भी कितना आएगा टेन। तो यहाँ पर जो नंबर ऑफ थ्रेड आएंगे वो कितने आ जाएंगे, T equal to R minus one, तो आर कितना आ गया यहाँ पे टेन माइनस के वन इक्वल टू नाइन, तो नाइन ये नाइन यहाँ के दोनों मिला के कितने हो गए एटीन, यानी कि अठारह, nine plus nine equal to eighteen. ये कॉन्सेप्ट होता है, ध्यान रख लो, ठीक है। दो पार्ट में भी ब्रेक करके हम कर सकते हैं, क्योंकि जब तक हमको जब दो फ्लाइट की बोल रखा है उसने, तो सीधी सी बात है कि इसको हमको बीच में ब्रेक देना पड़ेगा। ब्रेक देंगे तो जो लास्ट में ब्रेक आएगा वो हमारा थ्रेड में काउंट नहीं होगा। आप बना सकते हैं, देख सकते हैं, ये क्लियर कॉन्सेप्ट है। अगर इसमें आप नाइनटीन थ्रेड कह रहे हो तो आप गलत हो, कोई कॉन्सेप्ट बैठता ही नहीं है कि इसमें 19 थ्रेड आ जाए। तो अंत में हमारा जो निष्कर्ष है वो क्या निकलता है? निष्कर्ष हमारा यही निकलता है कि जब हमारे दो राइजर मिलेंगे, जहाँ पर आप कहीं भी देख लीजिए, जब हमारे दो राइजर मिलते हैं वहीं पर हमारी क्या है, एक थ्रेड बनती है। यानी कि ये हमारा राइजर है, ये भी हमारा एक राइजर है, तब हमारी एक थ्रेड बनती है। अगर हमारे पास एक राइजर है और एक हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है तो ये कभी भी हमारी क्या है, थ्रेड नहीं कहलाएगी। ये तो राइजर तो हो जाएगी, वर्टिकल हाइट होने पर राइजर बन जाती है, लेकिन हॉरिजॉन्टल हो और वो ज़रूरी हो कि थ्रेड हो, ये ज़रूरी नहीं है। यानी कि राइज जो है वो तो हो सकती है, अगर हॉरिजॉन्टल हाइट है तो वो तो राइज में काउंट हो जाएगी, लेकिन जो थ्रेड है वो तब तक काउंट नहीं होगी जब तक उसके पास में एक और राइज ना हो। तो वही कॉन्सेप्ट है, इसमें फिगर में पूरे में लगाना है, आप देख सकते हैं कहीं पर भी, ठीक है। जब हमारे दो राइज मिलते हैं तभी हमारी एक थ्रेड बनती है, वही मेन कॉन्सेप्ट यहाँ पे चलना है। और दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है, दूसरा ये है कि जो हमारी फ्लाइट और फ्लोर, उस पर ध्यान रखना है। जब हमारी फ्लोर अगर मान लो दो दी हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर फ्लाइट का कोई जिक्र नहीं किया गया है तो आप सीधे टी इक्वल टू आर निकालिए, उसमें से माइनस एक कर दिए, थ्रेड आ जाएंगी, कर दीजिएगा, थ्रेड आ जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर उसने दे दिया कि टू फ्लाइट है और दो फ्लोरों को कनेक्ट कर रहा है, तब आपको जब निकालनी होगी तो टी इक्वल टू जो लगेगा वो आर माइनस के टू, या तो ऐसे निकाल लीजिए या फिर उसको दो पार्ट में डिवाइड करके हाफ हाफ करके टी वन निकाल लीजिए, यानी कि एक के लिए थ्रेड अलग निकालिए, फ्लाइट के लिए दूसरे के लिए अलग निकालिए, उससे निकालिए, फिर आपस में उन दोनों को जोड़ दीजिए, वो हो जाएगा। ये किसके लिए, जब टू फ्लोर हो और टू ही क्या हो, फ्लाइट हो, ठीक, तब ये। और जब ये टू फ्लोर हो, दो फ्लोर को तो कंपलसरी ऐड कनेक्ट करेगा ही, और साथ में क्या हो, फ्लाइट का कोई जिक्र न किया गया हो, उसके लिए ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट है, आपको फिगर भी हमने दिखा दिया है। हमको आशा है कि आपको वीडियो पूरा पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, नहीं पसंद आया डिसलाइक करें और अपना ओपिनियन हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी हमसे जुड़े रह सकें और हमारे वीडियो को देख सकें, ठीक है। और साथ ही आपको एक चीज़ और ऐड कर देता हूँ कि हमारा जो एक टेलीग्राम चैनल है उसका जो लिंक है वो कमेंट बॉक्स में पिन मिल जाएगा, वहाँ पर ज्वाइन हो जाइएगा और 2020 पर डेली LIVE क्विज दीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं इसके बाद अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।